ना ऑनलाइन क्लास में मन लगता है, ना ऑफलाइन क्लास में मन लगता है, और जब सेल्फ स्टडी करने बैठो तब तो बिल्कुल ही मन नहीं लगता। हम ना पढ़ते कुछ और हैं और हमारा ध्यान कहीं और होता है। अगर हम स्कूल में पढ़ते हैं तो हमारा ध्यान घर पे होता है, और अगर हम घर पे पढ़ते हैं तो हमारा ध्यान स्कूल में होता है। सही कह रही हूँ या नहीं कह रही हूँ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यानी कि जब भी हम पढ़ने बैठते हैं तो हमारा जो माइंड है ना वो इधर उधर भटकता रहता है, हमारे माइंड में अलग अलग थॉट्स आते रहते हैं। बट अगर आज के वीडियो में मैं आपको कोई एक ऐसी टेक्निक बता दूं जिस टेक्निक को फॉलो करने के बाद गाइस आपका पढ़ाई में मन ज़रूर लगेगा, आप सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पे फोकस कर पाओगे, आपके माइंड में अलग अलग थॉट्स नहीं आएंगे। तो सोचो कैसा होगा, अच्छा होगा ना? तो इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। Hey everyone, I am Nancy Tehlani और आज के वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम हमारे फोकस को बढ़ा सकें, यानी कि हम अपना कंसंट्रेशन पावर कैसे इंक्रीज़ करें सो that हम जब भी पढ़ने बैठे हैं तो हमारे माइंड में अलग अलग थॉट्स ना आए, सिर्फ और सिर्फ हमारा ध्यान हमारी पढ़ाई में रहे। तो सुनो यहाँ पे मेरी बात ध्यान से। आप लोग को पता है जब मैं class 10th में थी ना तो चार दिन बाद मेरा साइंस का बोर्ड एग्जाम था। ऐसे तो मैंने अच्छी खासी मेहनत की थी पूरे साल, बट स्टिल वो चार दिन पहले जो एंग्जाइटी थी, जो स्ट्रेस था वो बहुत ज़्यादा था। मेरा ध्यान पढ़ाई में लग ही नहीं रहा था। मुझे लग रहा था कि यार मैंने पूरे साल इतनी मेहनत की, अगर मेरा पेपर अच्छा नहीं गया तो, अगर इस पर्सन का पेपर ज़्यादा अच्छा गया, इसके अच्छे मार्क्स आ गए, मेरे अच्छे मार्क्स नहीं आए तो, मतलब इतने सारे थॉट्स मेरे माइंड में आ रहे थे और मेरा पढ़ाई में मन ही नहीं लग रहा था। तो मैंने क्या किया, मैंने खोला अपना यूट्यूब। जैसे कि आप लोग यूट्यूब पे सर्च करते हो how to focus on studies, how to develop interest in studies, पढ़ाई में मन कैसे लगाएं, तो ये सब सर्च करते करते मैं भी यूट्यूब पे आई। मुझे एक वीडियो मिला और वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था। मुझे याद नहीं है वो वीडियो कौन सा था, बट वो वीडियो में जो टेक्निक थी वो मुझे आज भी याद है और आज भी वो टेक्निक मैं यूज़ करती हूँ। और ये टेक्निक बिलीव मी अगर आप भी यूज़ कर लोगे तो आप लोगों का जो पढ़ाई में मन है ना वो यूँ लगेगा, यूँ, मतलब मैं बता रही हूँ आप लोग का ध्यान इधर उधर जाएगा ही नहीं। तो देखो टेक्निक है क्या, समझो। आप लोग को एक न्यूज़पेपर लेना है, न्यूज़पेपर लो या कोई भी पुरानी बुक ले लो, लेकिन उसका एक पेपर लेना है। आपने एक पेपर ले लिया न्यूज़पेपर का, उसमें से आपको कोई भी एक लेटर सिलेक्ट करना है। मान लो कि मैंने लेटर लिया बी। अब मुझे क्या करना है ना, मैंने एक पेन लिया, यानी कि एक हाथ में पेपर है और एक हाथ में पेन है। अब मैंने क्या किया, एक लेटर सिलेक्ट किया बी। अब मैं क्या करूँगी, उस पेन से उस पेपर पे बी बी लेटर ढूंढूंगी, जितने भी बी लेटर्स होंगे उन सभी बी लेटर्स पे सर्कल लगाऊंगी। मेक श्योर कि आप सारे के सारे लेटर्स कवर करो, एक भी अल्फ़ाबेट नहीं छूटना चाहिए। यानी कि आपने जो पर्टिकुलर लेटर सिलेक्ट किया है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया बी, तो वो बी पूरे पेपर में सारे बी कवर होने चाहिए। ये नहीं कि एक दो छूट गए, नहीं, सारे के सारे बी अल्फ़ाबेट सिलेक्ट करो और उन पर सर्कल सर्कल लगाओ, सॉरी। तो अब ये एक्सरसाइज से होगा क्या, तो देखो क्या होता है ना, जब हम पढ़ाई करने बैठते हैं तो हमारा ध्यान इधर उधर रहता है।
जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जब हम ऑनलाइन क्लास में पढ़ते हैं, जब हम स्कूल में पढ़ते हैं तो हमारा ध्यान लगा रहता है घर पे, घर पे पढ़ते हैं तो पूरा ध्यान लगा रहता है स्कूल में। तो मतलब होता ये है ना कि अलग-अलग थॉट्स आते हैं माइंड में, तो हमारा ध्यान अलग-अलग जगह पे रहता है, हमारा माइंड अलग-अलग जगह पे रहता है, तो हम लोग पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेशन नहीं कर पाते। बट अगर आप पढ़ाई के पंद्रह मिनट पहले ये एक्सरसाइज करोगे तो इससे क्या होगा ना, आपका माइंड जो है, आपने अपने माइंड को समझा दिया है कि भैया हमें एक पर्टिकुलर अल्फ़ाबेट ढूंढना है या एक पर्टिकुलर लेटर ढूंढना है, जिसे मैंने नाम दिया बी। अब आपका माइंड उस बी लेटर पे ही होगा, आपके माइंड का जो फोकस होगा ना वो सिर्फ बी पे होगा, आपका फोकस पूरा की पूरा उस बी लेटर को ढूंढने में ही होगा। तो आपका माइंड क्या है, आपका जो ब्रेन है वो सिर्फ एक ही जगह पे फोकस कर रहा है और जितने भी उल्टे सीधे विचार होते हैं वो सारे भूल चुका है आपका माइंड। इससे होगा क्या, आपका कंसंट्रेशन सिर्फ एक ही जगह रहेगा। देन फिर आप जब पढ़ने भी बैठोगे तो आपका ध्यान इधर उधर नहीं रहेगा, जितनी भी बातें जो आपको पहले परेशान कर रही थी अब परेशान नहीं करेंगी। गाइज ये एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, बात मानो मेरी, मैं ऐसे ही नहीं कह रही हूँ, मैं आज भी ये एक्सरसाइज फॉलो करती हूँ। अगर मैं कंसंट्रेट नहीं कर पाती हूँ पढ़ाई में या किसी भी काम में, मतलब ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ पढ़ाई में, अगर कोई और भी काम है तो उसमें भी आप ये एक्सरसाइज यूज़ कर सकते हो। ये एक्सरसाइज बहुत बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, मैं ऐसे ही नहीं कह रही हूँ, ये एक्सरसाइज सच में इफेक्टिव है। तो प्लीज़ इस एक्सरसाइज को ट्राई ज़रूर करना और उसके बाद पढ़ने बैठना। और अगर आपको अच्छी लगे, अगर क्या मतलब आपको अच्छी तो लगेगी एक्सरसाइज, तो मुझे comment सेक्शन में आके thank you लिखना ज़रूर, या कुछ भी बोलना, लेकिन अच्छा ही बोलना कि हाँ ये एक्सरसाइज इफेक्टिव थी, या कुछ भी कहना। क्या होता है जब आप comment करते हो तो मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अच्छा लगता है, मुझे मन होता है कि मैं और भी ऐसे ही वीडियोज़ आपके लिए लेके आऊँ। सो गाइज़ अब मैं जो बात कहने वाली हूँ उसको सुनो, ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात यह है कि मैं अपने चैनल पे क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कॉमर्स के सब्जेक्ट्स अपलोड करती रहती हूँ, प्लस सुन के जाना, प्लस कॉमर्स के साथ साथ मोटिवेशनल वीडियोस भी लाती रहती हूँ। यहाँ पे साइड में आप लोग को दिख रहा होगा कि ये सारे वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पे, यानी कि मैं अपने चैनल पे जो है ना motivational videos, study tips and tricks ये सब लाती रहती हूँ। तो जाते जाते बस आपको एक काम करना है, एक नहीं आपको पांच काम करने हैं, like, share, comment, subscribe and bell button. ये पांच काम आपको करने हैं। ये पांच काम प्लीज़ करके जाओ, मेरे ऊपर बहुत बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप ये पांच काम कर लोगे तो, क्योंकि ये चैनल नया है and I need your support. तो प्लीज़ ये पाँच, पाँच में से तीन काम भी कर लोगे चलेगा। सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन प्रेस कर दो और लाइक कर दो, बट प्लीज़ करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाती रहूँ। सो, ठीक है, आज का वीडियो हम यहीं एंड करते हैं। ये एक्सरसाइज को ज़रूर फॉलो करना और मुझे बताना कैसा रिजल्ट मिला आपको। और अगर आपकी कुछ और भी क्वेरीज हैं तो comment section is for you, comment section में लिखो अपनी जो भी क्वेरीज, अपने जो भी डाउट्स हैं, सो that next video उसी पर बेस्ड रहे। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।